Hello friends, this is Nilopher Neha Khan and welcome to our youtube channel SHIKSHAALAYA. तो आज हम बात करेंगे KVS PRT teacher की सैलरी के बारे में और कुछ डाउट्स जो बच्चों को क्लियर होने चाहिए उन सब चीज़ों के बारे में भी बात करेंगे। देखिए, सैलरी हमें बताने का पर्पस सिर्फ ये है कि कई बच्चे पूछते हैं कि मैम KVS PRT teacher की क्या सैलरी होती है, और ये थोड़ा सा मोटिवेशनल मोटिवेशन भी देता है बच्चों को एक तैयारी करते टाइम, हाँ कि हमें लगने के बाद हमें ये पेमेंट मिलेगी, तो ये इसलिए भी ज़रूरी है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, दो चीज़ों के बारे में बात करेंगे इसमें हम। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं बेसिक पे। बेसिक पे आखिर होता क्या है ये समझिए। बेसिक पे आपका वो होता है जो कि जो कि जिस भी पोस्ट के लिए आप सिलेक्ट हुए हो, यानी कि गवर्नमेंट की तरफ से उस पोस्ट के लिए इतनी सैलरी हमेशा फिक्स रहेगी, ठीक है, उसमें कभी भी कम बढ़ती नहीं होगा। न, मतलब कि कि आपकी जो पोस्ट है उस पोस्ट के लिए जो एक सैलरी फिक्स की गई है उसे हम कहते हैं बेसिक पे, जो कि आपको मिलनी ही मिलनी है। अब इसके अलावा भी कुछ ऐसी चीज़ें आपको मिलती हैं जो सैलरी में इंक्लूडेड इंक्लूडेड होती है, जिसे हम कहते हैं अलाउंसेस। अब ये अलाउंसेस क्या होते हैं पहले ये जान लीजिए। अलाउंसेस होते हैं कि जो आपको सैलरी के, आपकी सैलरी के अलावा जो आपको रियायत कह लीजिए या फिर आ, कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट कह लीजिए, वो सारी चीज़ें जो मिलती हैं वो वो होती हैं आपके अलाउंसेस। अब अलाउंसेस भी काफ़ी टाइप के होते हैं, जैसे एच आर ए होता है, हाउस रेंट अलाउंस, ठीक है, डीए होता है, टीए होता है, बहुत सारे अलाउंसेस होते हैं। तो हम सारा डिटेल में बात करेंगे कि आपकी सैलरी क्या होती है और अलाउंसेस आपको कितना कितने परसेंट पे मिलता है। देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें बेसिक पे के बारे में पीआरटी लेवल के लिए, तो आपका होता है ये 35,400, ये आपका होता है बेसिक पे, ठीक है। कितना होता है? 35,400, ये आपका बेसिक पे हो गया, मतलब ये तो आपको मिलना ही मिलना है। अब बात कर लेते हैं अलाउंसेस कौन कौन से आपको मिलते हैं। सबसे पहले आपको मिलता है डीए, यानी कि डीएनएस अलाउंसेस, यानी कि महंगाई भत्ता जिसे हम कहते हैं। ये महंगाई के अकॉर्डिंग होता है हर साल में, और ये चेंज होता रहता है साल में दो बार, ठीक है। तो अभी के फिलहाल के बारे में बात करें तो ये 17% है। अब ये 70, अब ये जो डीए होता है ये आपको 17% किस चीज़ का मिलता है? ये आपकी बेसिक पे का, यानी कि जो आपका बेसिक पे क्या था 35,400 जो आपका बेसिक पे है और उसका 17% आपका जो होगा वो होगा आपका डीएनएस अलाउंसेस। अब ये कितना होगा? 6,018 रुपीज़ ये आपका होगा। कैलकुलेट की करके देखिएगा, परसेंटेज निकालिएगा तो उस ये आपका होगा six thousand eight hundred, six thousand eighteen, ठीक है। अब बात करें आपको दूसरा अलाउंसेस क्या मिलता है, ट्रेवलेंस अलाउंसेस, ठीक है। ट्रेवल अलाउंसेस जो होता है वो आपको मिलता है। अब वो कितना परसेंट होता है, देखिए ये एक फिक्स अमाउंट होता है जिसमें कि अट्ठारह सौ रुपये आपके फिक्स किए गए हैं, अट्ठारह सौ रुपये आपको मिलते ही मिलते हैं, ठीक है।
तो ये पीजीटी लेवल पे भी इतने ही मिलेंगे और टीजीटी लेवल पे भी उतने ही मिलेंगे। तो ये एक फिक्स अमाउंट होता है जो कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन फिक्स करती है, ठीक है। तो ये अट्ठारह सौ रुपये आपका फिक्स है। फिर उसके बाद अगर हम बात करें डीए ऑन टीए, ठीक है, महँगाई को ध्यान में रखते हुए जो आपको <coughs> ट्रैवल अलाउंसेस दिया जाता है वो होता है डीए ऑन टीए। अब ये कितना परसेंट मिलता है, तो ये भी आपको 17% ही मिलेगा, लेकिन ये किस चीज़ का 17% होगा, आपका टीए का 17% होगा। जैसे कि अट्ठारह सौ रुपये आपको टीए मिल रहा है तो इसका 17% आपका तीन सौ छह रुपये होंगे, तो ये आपका 17% मिलेगा। अब बात करें H R A, H R A के बारे में काफ़ी बच्चे कंफ्यूज होते हैं, तो एच आर ए का बता दूं, एच आर ए क्या होता है, हाउस रेंट अलाउंसेस। तो ये क्या होता है, ये सिटी के अकॉर्डिंग होता है। जैसे कि जिस, जिस जगह में पचास लाख से ज़्यादा आबादी है, जैसे दिल्ली हो गया, मुंबई हो गया, तो यहाँ पचास लाख से ज़्यादा आबादी है तो यहाँ पर ये कितना मिलता है, ट्वेंटी फोर परसेंट मिलता है, ठीक है। और जैसे जिसके प-, पाँच लाख से पचास लाख के बीच में आबादी है उस शहर की, तो वहाँ कितना मिलता है, वहाँ सोलह परसेंट मिलता है। और यहीं पर अगर किसी की, अ, पाँच लाख से कम आबादी है तो उसे एट परसेंट मिलता है, ठीक है। तो ये आपका, अ, डिपेंड करता है कि आपका सिलेक्शन क्या हुआ है। तो यहाँ पर मैं अगर दिल्ली की बात करूँ तो दिल्ली में आपका ट्वेंटी फोर परसेंट मिलता है। तो आपका ये ट्वेंटी फोर परसेंट किसका होता है, बेसिक पे का। तो बेसिक पे का आपका ट्वेंटी फोर परसेंट अगर हम निकालेंगे तो ये निकलेगा eight thousand four hundred ninety six rupees, ठीक है। तो ये आपका हो गया हाउस रेंट अलाउंसेस। अब ये, ये उन्हीं लोगों को मिलता है जो कि घर नहीं लेते। जैसे कि आप जानते ही हो KVS में ऑलमोस्ट टीचर्स घर ले लेते हैं, तो उन्हें ये अलाउंसेस नहीं दिया जाता, मतलब ये उन्हें नहीं दिया जाता। अगर वो न, ले, ले लेते हैं, अगर वो नहीं लेते घर तो उन्हें ये अलाउंसेस उनकी सैलरी में इंक्लूडेड करके दिया जाता है। तो ये अगर इन सारी चीज़ों को और भी काफ़ी अलाउंसेस हैं, लेकिन मेन अलाउंसेस हमारे यही हैं। और जो सिटी मतलब जगह जगह पे भी वेरी करता है कि आपका कौन से, कौन सी जगह पे कहाँ पोस्टिंग हुई है, ठीक है। तो और दो, दो चार अलाउंसेस हैं वो सिर्फ आपका डिपेंड करता है कि आपका कहाँ पोस्टिंग हुई है, ठीक है। तो अब बात करें आपके टोटल के बारे में, तो ये आपका टोटल कितना सैलरी होगी, ये आपकी होगी fifty two, two thousand twenty rupees, ठीक है। Fifty two thousand twenty rupees आपकी ये सैलरी होगी, ठीक है, पीआरटी टीचर के लिए। अब यहाँ पर पीआरटी टीचर में कुछ चीज़ें कटती भी हैं, तो दो तीन चीज़ें मैं आपको बता दूं जिनमें कि जो आपकी सैलरी में से कटती हैं। एक होता है एनपीएस यानी कि नेशनल पेंशन स्कीम, ठीक है। ये आपको आप जब रिटायर होते हो ये सारा पैसा आपका मिल जाता है। ये टेन परसेंट किसका कटता है, डीएनएस अलाउंस, अलाउंस प्लस आपका, जो आपका होता है बेसिक पे, दोनों का मिला के जो टेन परसेंट होगा वो आपका कट जाता है इसमें।
एनपीएस में जो पैसे आपके मिलते हैं, आपके जब आप रिटायर होते हो तो देखते हो ना कि सरकार आपको काफ़ी रिटायरमेंट का जो पैसा देती है वो यही होता है, हाँ, नेशनल पेंशन स्कीम। अब दो, अब जो दूसरा जो आपका कटता है वो कटता है C G H S C G S S यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम। अब इसमें ज़्यादा पैसे तो नहीं कटते, लेकिन चार सौ, पाँच सौ या छः सौ लगभग करते हैं। इसमें क्या होता है कि जो मेडिकल फैसिलिटीज़ जो आपको दी जाती हैं गवर्नमेंट की तरफ से, उसका ये पैसे कटते हैं, चार सौ, पाँच सौ रुपये कटते हैं। लेकिन ज़्यादा जो अमाउंट आपका कटता है सैलरी में से, वो आपका कटता है सिर्फ एन पी एस, जो कि आपको आपके रिटायरमेंट के टाइम पे मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ ये वीडियो हमारी ख़त्म होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा और लोगों तक पहुंचाइएगा, क्योंकि काफ़ी लोगों को कन्फ्यूज़न होती है एच आर ए में, ये सब चीज़ों में जानने में। तो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा। And thank you for watching my video. And ऐसे ही चैनल के साथ बने रहे, चैनल को सपोर्ट करते रहें। Thank.